F3 Healthy Life के एक और फ्यार से एपिसोड के साथ आगी है रवीना सिर्फ आपके लिए वाम वेलकम करती हूँ आपका हमारे इस शो में इससे पिछले वाले एपिसोड में मैंने आपको पॉमो-گ्रेनٹ पील पाउडर से जड़े काफी एफेक्टिव सी होम फेसबाग्स और एफेक्टिव सी होम व्रेमिटी आपके साथ शैर किये थे और आज भी उसे सिलसले को बड़करार करते हुए मैं कुछ effective सी home remedies और face packs लेकर आई हूँ सिर्फ आपके लिए तो चलिए बढ़ते हैं हमारे effective सी home remedies और face packs की तरफ तो हमारे सबसे पहनी effective सी home remedy है हमारी हडियों से जो हुआ आप pomogranic peel powder का सेवन करके अपनी कमजोर हडियों को मजबूत बना सकते हैं जी हां जैसे के हमी joint pains होते हैं जैसे के after the age of 30 हमारी हडियां जो है वो पमजोर पढ़ने लगती है तो pomogranic peel powder जो है उसमें anti-inflammatory property पाए जाती है एक ग्लास पानी ले लीजे उसमें 2 टेबल स्पून pomogranic peel powder को add कीजे उसमें थोड़ा सा नमक स्वात अनुसार दालिए और साथ ही साथ दालिए आधा निभो का रस इन तीनों चीजों को अच्छे तरीके से मिक्स कर लीजिए और इस पानी का सेवन आपको करना है दिन में एक बार दो से ती महिने तक इस remedy का इस करके आप अपनी weak bones को strong कर सकते हो अपनी हडियों को मजबूर बना सकते हो चलिए इसी के साथ बढ़ते है एक और effective सी home remedy की तरफ अगर आपको हो रहा है half oil या अगर आपके सिर्व में हो गए है dandruff जिसकी वजासे आपके बाल जो है वो गिंते जा रहे है अच्छी तरीकी से mix कर लीजे अब इस तेल को जो हम एक कट्रोय में निकाला है इसे आप थोड़ा सा हलका सा गुनगुना कर दीजे जब यह अच्छी तरीकी से गुनगुना हो जाए तो हलका सा उससे थंड़ा होने दीजे और इस गुनगुने तेल को आप अपने scalp में पानी के स्काल्प में यूही लगा रहने दीजिए उसके बाद आपक किसी भी माल शैंपों से और गुर्ण कुने पानी की मदद से इसको बाद से इसको बाद कर लिजे अगर आपक इसकी बेस्ट रिजल्स चाहिए तो आप इस ऑल्ली को जो हमें इस प्लाइब किया है उसको अगर लगे नहीं दीजे और नेक्स्ट मॉनिंग आप इसे वाच कर लिजे दो से तीम महिने तक आप इसका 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 माल कीजिए आप खुद ही नोटिस करोगे कि आपके सिर में जो टेंटरफ हो गया था वो तो चला ही गया है साथ ही साथ आपके सिर में है ब्रोध हुन दातों के लिए अगर आपका दात हिल रहा है या आपके दात दुखते है तो आपको सिर्फ इतना करना होगा कि कोमगरानिक पीलथा पावडर ले लिजे उसमें दो से तीन काली मिर्च के पावडर को अच्छे तरीके से अड़ कर लिजे और उसमें थोड़ा सा नमक अपला अपलाय करना है खास तौर पर उस दात पे जो की हिल रहा है या फिर उन दातों पर जो के दुख रहे है अपलाय करने के बाद अच्छे तरीके से अपलाय कीजेगा आगे से पीछे से और उसके बाद 15-20 मिनिट तक आप इसे यू ही लगा रहने दे उसके बाद मॉडर आप खुद ये नोटिस करोगे कि आपका जो दाथ हिल रहा था वो अपनी जगा पर फिर से फिक्स हो चुका है जी हाँ और साथी साथ आपका जो की दाथ भुख रहा था वो सारे दर्थ से आपको निजाद ही मिल जाएगी तो ये थी बहुत ही effective से home remedies जो के मैंने अभी आपके साथ शेयर की है लेकिन इसके अलावा भी मेरे पास बहुत सारी effective से home remedies और tips मौजूद है pomo granite field powder से जोड़ी जो मैं आपको बताऊँ ही मेरे अगले episode पे बिल्कुल मेरे episodes को देखिएगा और अपने feedbacks और comments मुझे जरूर बताईएगा मेरे video को like और share जरूर कीजेगा YouTube पे, Facebook पे, WhatsApp पे, Twitter पे और हमारे channel को भी जरूर subscribe कीजेगा लेती हो आँसे विदा किसी बाते के साथ कि फिर से हाजर हो जाओं की में ऐसी ही effective home remedies और tips लेकर सिर्फ आप के लिए तब तक के लिए खुदा हापिस